भाई चाचा लोगों का अलग सा ही स्वैग रहता है। एक भाई साहब आईएएस बनने के बाद बढ़िया से मिठाई उठाई खिला रहे थे खुशी में। दो ही चाचा बगल में बैठ करके बतिया रहे हैं मिठाई खाते हुए। पढ़ैया तो ठीक है ठाक किया तो थोड़ा सा और पढ़ लेता ना तो और बढ़िया पोस्ट पा जाता। अरे बाप रे, वो आईएएस बना है भाई, अब उससे ज्यादा उसको क्या बनाओगे और कितना बड़ा बनाना चाहते हो उसको? हाथी बनवा दो, हाथी बनवा दो, सबसे बड़ा रहेगा देखने में। और जो उनके बगल में बैठे हुए हैं दांत निकाल करके वो बोल रहे हैं हाँ सही बोल रहे हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। बीच में वो जो घूमने लगा था इसके वजह से आईएएस ही बना, नहीं तो ठीक से पढ़ता तो और ऊपर जाता।
नमस्कार मेरे दोस्तों और मेरी दोस्तियों, मेरे दुश्मनों और मेरी दुश्मनियों, मेरी फ्रेंडस और मेरी सभी फ्रेंडसाओं, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से हमारे एक नए वीडियो में। तो आज के 2000 साल पहले मैंने पूछा था कम्युनिटी पोस्ट में कि कौन सी सीरीज स्टार्ट किया जाए, तो वहां पर रस्ट टू फिक्स सीरीज जो है वो 72% के साथ विजयी हुई। कुछ जो हमारे महारथी महापुरुष व्यक्ति थे उन्होंने कमेंट सेक्शन में लिखा था कि भाई मुजरा या फिर कव्वाली वाली स्टार्ट करवाओ, ज़्यादा मज़ा आएगा वीडियो देखने में। वो भी स्टार्ट होगा, मुजरा का भी प्रबंध किया जा रहा है, ज़्यादा टेंशन न लीजिए आप लोग। लेकिन अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना रश्ड टू फिक्स सीरीज़ आज से, क्योंकि भाई साहब दो दिन हो गया अपना कम्युनिटी पोस्ट डाले हुए, एक आध दो दिन और भी हो जाता तो मैं सच बता रहा हूँ कि भूल जाता हूँ कि मुझे कोई सीरीज़ भी स्टार्ट करना रहता है, ऐसा कई बार मेरे साथ हो चुका है। लेकिन अब ये जो अपनी सीरीज़ चलेगी वो सभी जितने भी बंदे रश्ड किए हैं उन लोगों के लिए इतना ज़्यादा खतरनाक, इतना ज़्यादा ओपी टाइप का टिप्स दूंगा ना, सुन करके आप लोग भी मज़ा हो जाओगे, मज़ा मज़ा गदगद हो जाओगे।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने इस रश्ड टू फिक्स सीरीज़ को। आप लोगों को इसको एक फ़नी में नाम देना है कमेंट सेक्शन में, देखता हूँ भाई साहब कि कौन सबसे ज़्यादा फ़नी में नाम दे सकता है। अब आते हैं अपने मेन पॉइंट के ऊपर। मेन पॉइंट के ऊपर आना नहीं है, मेन पॉइंट के ऊपर चढ़ बैठना है। सबसे पहली बात, जो लोग इस टाइम अपने आईडी को मारे हैं town hall nine, town hall ten, town hall eleven, town hall twelve, इस पर रश्ड मारे हैं, उन लोगों के लिए एक बात मैं बोलना चाहता हूं कि आप लोग अपनी उस आईडी को लाइए दनादन करके टाउन हॉल थर्टीन पर फुल्ली रश्ड, क्योंकि रश्ड करने का वन एंड ओनली रूल है कि आप लोग पूरा का पूरा टाउन हॉल थर्टीन तक, टाउन हॉल फोर्टीन आ चुका है तो टाउन हॉल फोर्टीन तक रश्ड मारिए, जैसे कि मैं अभी करने वाला हूँ टाउन हॉल फोर्टीन पर रश्ड। अब इसके बाद बात करते हैं सेकेंड पॉइंट के ऊपर। देखिए, कुछ लोगों के पास होता है पांच बिल्डर और कुछ लोगों के पास होता है छः बिल्डर। छठवां बिल्डर मतलब कि अपना जो मास्टर बिल्डर हम लोगों को बिल्डर हॉल के साइड से मिलता है। दोनों लोगों के लिए अलग अलग सा रूल रहेगा, जिसके पास पांच बिल्डर है उसके लिए अलग और जिसके पास छः बिल्डर है उसके लिए अलग। रश्ड करने का जो एक्सपीरियंस है मैं रियलिटी आप लोगों को बता रहा हूँ, बहुत ही अच्छा खासा है मेरे पास, क्योंकि टाउन हॉल थर्टीन का जो आप लोग आईडी देखे होगे तो वो मेरी पूरी की पूरी मैक्स है विदाउट कहीं पर गोल्ड पास एक भी परचेस किए हुए। तो इसीलिए मुझे लगता है कि भाई साहब अगर आप इस एक्सपीरियंस को एक बार यूज़ करोगे तो मुझे लगता है बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिलेगा आपको। देखिए अगर आपको अपनी आईडी रश्ड मारने किसी भी टाउन हॉल के लिए, तो जिस भी नए टाउन हॉल पर पहुंच रहे हैं वहां पर जितनी भी बिल्डिंग्स हैं सबसे पहले उन सभी बिल्डिंग्स को परचेस कर लीजिए। इसके बाद सेकंड थिंग उन लोगों के लिए जिसके पास छः बिल्डर है, तो जिसके पास भी छः बिल्डर है वो लोग अपने एक बिल्डर को हीरो को अपग्रेड करने के लिए लगाओ भाई तुरंत। इसके पीछे का रीज़न जानिए आप लोग क्यों करना है ऐसा, हर एक चीज़ का रीज़न रहेगा तभी मज़ा आएगा। देखिए हम लोगों का हीरो बहुत ही ज़्यादा टाइम ले लेता है और यहाँ पर आप लोगों को एक भी चीज़ का और भी ध्यान देना है कि कोई भी एक हीरो अपग्रेड के लिए लगाओ, ये नहीं कि मुझे क्वीन को ही अपग्रेड सबसे पहले करना है। जब तक क्वीन के लिए डार्क एलिक्सर इतना मिल नहीं जाएगा तब तक मैं किसी और भी चीज़ को अपग्रेड करने के लिए नहीं लगाऊंगा, क्योंकि आईडी रश्ड है तो इसलिए कोई भी हीरो आप अपग्रेड के लिए लगा सकते हैं। अब बात करते हैं उन लोगों के लिए जिनके पास सिर्फ और सिर्फ पाँच बिल्डर है, जैसे कि मेरे पास। उन लोगों को हीरो के ऊपर कूद नहीं जाना है, ये नहीं कि क्वीन को देखे तो क्वीन के ऊपर ही कूद गए, ऐसा नहीं करना है। सबसे पहले आप लोग आइए यहाँ पर और फिर अपने एक जो बिल्डर है उस बिल्डर को लगाइए किसी भी बैरेक्स के ऊपर, या फिर जो अपनी स्पेल फैक्ट्री है या डार्क स्पेल फैक्ट्री, दोनों में से किसी भी एक चीज़ के ऊपर लगाइए। इसके पीछे का रीज़न ये है कि आप जो भी आर्मी को ट्रेंड करना चाहते हैं वो हम लोगों का जल्दी से ट्रेंड हो जाएगा, नहीं तो भाई अगर बैरेक्स ही अपग्रेड नहीं रहेगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा आर्मी को ट्रेंड होने में। फिर आप लूट के लिए जल्दी जल्दी अटैक नहीं कर पाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्स कलेक्ट नहीं कर पाएंगे, इसलिए सबसे पहले बैरेक्स और ये जो स्पेल फैक्ट्री है उसको अपग्रेड करिए। आते हैं थर्ड पॉइंट पर। थर्ड पॉइंट दोनों लोगों के लिए है, जिसके पास पाँच बिल्डर है या जिसके पास छः बिल्डर है। वो लोग अपना न्यू टाउन हॉल पहुंच रहे हैं तो पहला बिल्डर तो मैंने बता दिया कहाँ पर लगाना है। दूसरा बिल्डर को आप लोग अपना जो स्टोरेज है उस स्टोरेज के ऊपर लगाइए, चाहे तो वो हम लोगों का एलिक्सर स्टोरेज रहे, डार्क एलिक्सर स्टोरेज रहे या फिर गोल्ड रहे। सबसे पहले हम लोगों को न्यू टाउन हॉल पर आने के बाद वहाँ पर जो स्टोरेज रहता है सेकंड बिल्डर हम लोग उस पर लगाएंगे। और कुछ लोग तो भाई साहब हमारे इतने महारथी लोग हैं कि अपने किसी भी न्यू टाउन हॉल पर आएंगे तो वहाँ पर उनको जो डिफेंस सबसे अच्छा सुंदर लगेगा उसी को धनाधन अपग्रेड किए पड़े हैं। भाई रश्ड आईडी बनाए हो तो किसी एक डिफेंस को अपग्रेड करने से फ़ायदा नहीं। इसके बाद जो हम लोगों का अब बच रहा है थर्ड वाला बिल्डर, उस थर्ड बिल्डर को ये जो हम लोगों का लैब है, न्यू टाउन हॉल है तो अपना लैब का लेवल भी बढ़ जाएगा, तो इसीलिए उस थर्ड बिल्डर को उठा करके यहाँ पर लाइए और उस बुढ़वा को यहाँ पर काम पर लगा दीजिए। अब इसके पीछे का रीज़न ये है कि हम लोगों को एक आर्मी लेनी है फार्मिंग करने के लिए और उससे इतना अच्छा खासा वैल्यू निकालना है अपोनेंट के बेस में से कि जब लूट करने के लिए जा रहे हो ना तो भाई बेस को पूरा का पूरा भिखमंगा बना देना है। और भिखमंगा बनाने के लिए आपका खुद का ट्रूप से थोड़ा मजबूत रहना चाहिए, तभी वो सामने वाले को ऐसा कर पाएगा। देखो भाई कोई भी चीज़ ऐसे ही मैं नहीं बता दूंगा कि इसको अपग्रेड कर दो, फालतू के मतलब ऐसे बता दिया भाई हो गया काम। हर एक चीज़ के पीछे जो मेन रीज़न है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा और लास्ट में मैं आप लोगों को इस वीडियो का पूरा का पूरा समरी एक बताऊंगा छोटा सा। फिर जो हम लोगों का फोर्थ बिल्डर रहेगा, तो क्योंकि टाउन हॉल भी नया है तो इसीलिए हम लोगों का जो क्लैन कासल का लेवल रहेगा वो भी एक लेवल बढ़ सकता है, तो इसीलिए हम लोग अपने फोर्थ बिल्डर को लगाएंगे क्लैन कासल को अपग्रेड करने के लिए। इसके पीछे का रीज़न ये है कि हम लोगों का आ रहा है एक नया डोनेशन सिस्टम, और इस डोनेशन सिस्टम की वजह से अब हम लोगों का जितना क्लैन कासल का लेवल रहेगा उसके हिसाब से हम ट्रूप्स मांग सकते हैं अप, अपने क्लैन में। वैसे ये डोनेशन सिस्टम आ नहीं रहा है, आ चुका है अपने गेम के अंदर, तो इसीलिए जो क्लैन कासल है उसको अपग्रेड करिए। अब बचता है हमारा एक बुढ़वा जो कि है फिफ्थ बिल्डर। इस फिफ्थ बिल्डर का इम्पोर्टेंस सबसे ज़्यादा है, इसको बहुत ही अच्छे तरीके से यूज़ करना है आप लोगों को। फिफ्थ बिल्डर का यूज़ हम लोग करेंगे अपना बिल्डर सजेशन के हिसाब से। बिल्डर सजेशन क्या होता है कि यहाँ पर जो हम लोगों का बिल्डर बना हुआ है उसके मुंह के पास जाकर के थोबड़ा के पास अगर आप ऐसे दबा दोगे तो दिखाएगा कि क्या क्या चीज़ अपग्रेड करने के लिए है। अब इसमें आप लोगों को करना क्या है कि सबसे नीचे जाना है, जितना नीचे हो सके उसमें नीचे देखिए कि कौन सबसे छोटा सा छोटा आइटम है। जैसे कि मान लीजिए अपना जो ट्रैप्स है, ट्रैप्स हो गया, बॉम्ब, छोटा वाला बॉम्ब, बड़ा वाला बॉम्ब, काला वाला बॉम्ब जो जादू वाला टोना वाला रहता है, और फिर जो लाल वाला जादू टोना वाला बॉम्ब रहता है, उन सभी को देख करके उसको अपग्रेड पर लगाइए। ये नहीं कि किसी भी बड़े डिफेंस को एक पकड़े और उसी को लगा करके मैक्स करने के पीछे लगे हुए हैं। अब इसके पीछे क्या रीज़न है वो समझिए आप लोग, बहुत ही बढ़िया सा लॉजिक कि देखिए अगर आप किसी भी बड़े डिफेंस को लगा देते हैं अपग्रेड करने के लिए तो वो आपका डिफेंस अपग्रेड होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, और फिर अगर आप फार्मिंग कर रहे हैं तो आपके पास लूट अच्छी खासी रहेगी बेस में, फिर आपके साथ होगा क्या कि आपका लूट वेस्ट जाएगा। लेकिन जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि फिफ्थ बिल्डर को यूज़ करते हैं किसी भी छोटे आइटम को अपग्रेड करने के लिए, तो वो आइटम हम लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन दिन के अंदर अपग्रेड हो जाता है। तो दो या तीन दिन के अंदर कोई भी बंदा इतना ज़्यादा फार्मिंग नहीं कर लेगा कि उसका गोल्ड जो है, इलिक्सर जो है और ये जो डार्क इलिक्सर है वो तीनों चीज़ें फुल हो जाए। ये सारी चीज़ें अपनी लागू होती हैं जो अपर टाउन हॉल पर रश्ड मारे हैं। वैसे मेरे ख्याल से अगर रश्ड मारना है तो जो लोग अपर टाउन हॉल पर आकर के रश्ड मारे हैं वो लोग one of the best work किए हैं भाई। टाउन हॉल थर्टीन पर आकर के रश्ड मारो पूरी। और आप लोगों को पता होगा कि आज तक मैंने किसी भी वीडियो में ये नहीं बोला है कि अपनी आईडी को टाउन हॉल नाइन पर मैक्स करो, टाउन हॉल टेन पर मैक्स करो, फिर उसके बाद टाउन हॉल इलेवन पर आओ, ऐसा मैंने किसी भी वीडियो में नहीं बोला है।
मैंने हमेशा बोला है कि भाई रश्ड करके फिर उसके बाद आईडी को मैक्स करिए, तभी आप लोग हर एक चीज़ का मज़ा ले पाओगे। और ये चीज़ रियलिटी में है भाई कि जो बंदे विदाउट गोल्ड पास के अपनी आईडी को मैक्स कर रहे हैं, वो लोग टाउन हॉल 14 आने की वजह से अभी मैक्स ही कर रहे हैं, ये समझ लीजिए आप। इसीलिए मुझे लगता है कि अगर आपको मज़ा लेना है भाई गेम का, तो मेरे ख्याल से अपनी आईडी को रश्ड मार करके ऊपर आना कोई बुरी बात नहीं है। और जो लोग बोल रहे हैं कि ये चीज़ गलत है ना, तो भाई साहब आप इतना समझ लीजिए कि रश्ड बंदे कंपेयर करेंगे आप मैक्स बंदों से तो बहुत ही ज़्यादा है, रश्ड बंदों की संख्या बहुत ज़्यादा है। अब इसके बाद यार बात करते हैं कि अगर हम लोग अपनी आईडी को रश्ड किए तो हम लोगों को करना है फार्मिंग। फार्मिंग करने के लिए सबसे अच्छा one of the best and powerful army, army क्या वैसे भाई लूट करने के लिए जाना है, तो इसीलिए गोबलिन जो है इसको सबसे पहले आप लोगों को अपने लैब में अपग्रेड के लिए लगाना है। मान लीजिए आप लोगों का गोबलिन अपग्रेड नहीं कर पा रहे हैं या फिर नहीं मन है, तो कुछ लोग ट्रेडिशनल जो अपना पुराना वाला चलता चला आ रहा है बारबेरियन और आर्चर बार्च, उसको भी यूज़ कर सकते हैं आप लोग। वैसे ये जो स्नीकी गोबलिन है अपना, उससे अच्छा कोई भी चीज़ नहीं है कि जिसे आप फार्मिंग करिए। स्नीकी गोबलिन सबसे बेस्ट है। और स्नीकी गोबलिन के साथ साथ आप लैब में अपग्रेड करिए अपना जो वॉल ब्रेकर है। स्नीकी गोबलिन और वॉल ब्रेकर का जो कॉम्बिनेशन आप लोग बना करके जाओगे लूट करने के लिए, बहुत ही तगड़ी वाली लूट होगी भाई साहब। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि कुछ दिनों के पहले अभी जब हम लोगों का हैमर जेमरवा इवेंट आया था, तो उस हैमर जेमरवा इवेंट में मैंने बहुत ही तगड़ी वाली फार्मिंग करी थी। वो फार्मिंग मैंने अपनी एक आईडी में इसी स्नीकी गोबलिन के साथ की थी और बहुत ही ज़्यादा फार्मिंग किया था भाई। तो मुझे लगता है कि ये चीज़ आप सभी लोगों के लिए बेस्ट रहेगा। अब इसके बाद बात करते हैं हम लोग अपना डिफेंस को अपग्रेड करने के लिए। तो बस यार अब एक ही वीडियो में सब चीज़ें की बात कर लेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो के लिए क्या रहेगा भाई। एक ही वीडियो अगर मतलब 20 25 30 मिनट की बना दूँ, खत सब बंदे देखेंगे ही नहीं, कहेंगे इतना बड़ा वीडियो यार मूवी चला दी गई ये तो। तो बस आज के लिए यार इतना ही, चलिए चलता हूँ, बाय बाय। अगर आप लोग आए हैं चैनल पर पहली बार तो चैनल को कर दीजिएगा ज़रूर सब्सक्राइब। अब ये जो अपना एपिसोड रहेगा बिल्कुल ही धमाकेदार तरीके से चलने वाला है। तो चलिए चलता हूँ, बाय बाय, मिलते हैं हम सभी लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। और ये यार मुझे एक बात साहब बात समझ में नहीं आई कि ये जो किंग के साथ सुपर सेल ने इतना ज़्यादा अन्याय क्यों कर दिया। जिस तरीके से छपरी निब्बा अपना फेशियल वेशियल भाई सब करवा करके बाल वाल पे पूरा बढ़िया से उसको तोता मैना के जैसा बना करके रखा रहता है, बिल्कुल उस तरीके से इसने अब कर दिया है अपना जो नॉर्मल सा किंग है। इसको देख लो भाई साहब क्या गड़बड़ सा लग रहा है ये, इसको थोड़ा चेंज करना चाहिए सुपर सेल को। और एक बात और भाई साहब, जिन लोगों को अभी अपने गेम में कुछ भी बग या फिर कुछ भी ग्लिच दिखाई दे रहा है तो उसके लिए यार कोई इतना डरने की बात नहीं है। ये सारी चीज़ें धीरे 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 अपना मेंटेन हो जाएगी। हर एक गेम में बग रहता ही है भाई, कोई भी ऐसा गेम ना हो। अगर ऑफलाइन गेम है तो भाई अलग बात है, अब ऑफलाइन की बात छोड़ करके।
ऑनलाइन का गेम है तो उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आती ही रहती हैं, तो इसलिए इतना ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, धीरे धीरे सही हो जाएगा। इतना बड़ा अपडेट है इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा। जैसे कि टाउन हॉल 14 आ गया, न्यू पेट आ गया, न्यू पेट का वर्क सही से नहीं कर रहा है या फिर कुछ अलग अलग इधर से चीज़ें हो रही हैं, हीरो का लेवल बढ़ाया गया, डोनेशन सिस्टम, इतना अवार्ड बवार्ड सा चीज़ हुआ है, तो कुछ ना कुछ तो भाई प्रॉब्लम रहेगा ही। तो बस यार चलता हूँ, बाय बाय, मिलते हैं हम सभी लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोग खेलते रहिए क्लैश ऑफ क्लैन, फोड़ते रहिए सभी का बेस। और हाँ, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और जो साइड में बाबा जी के घंटे का बटन है उसको भी ज़रूर दबा दीजिए।